सत्तर के दशक की फेमस एक्ट्रेस रीना रॉय, जिन्हें बेहतरीन एक्टिंग और खूबसूरती के लिए पहचाना गया, जिन्हें लोगों ने खूब पसंद भी किया, लेकिन उनकी जिंदगी हमेशा तकलीफों में ही रही। उनकी जिंदगी से जुड़े कई दिलचस्प व दर्द भरे किस्से हैं, जिसके बारे में कम लोग ही जानते हैं। चाहे पर्सनल लाइफ हो या प्रोफेशन, उन्हें वो कभी मिला ही नहीं जिसकी वो हकदार थीं। न प्रेमी का प्यार, न पति का अटेंशन। यही वजह है कि रीना रॉय आज भी बेहद अकेलेपन वाली जिंदगी बिता रही हैं। आइए जानते हैं रीना रॉय की जिंदगी से जुड़े कुछ ऐसे ही दर्दभरे किस्सों के बारे में। जन्म सात जनवरी उन्नीस सौ सत्तावन, आयु सड़सठ वर्ष, मुंबई। पूरा नाम रूपा राय। बच्चे सनम खान। माता पिता शारदा रॉय, सादिक अली। ऊंचाई एक दशमलव छह नौ metre. Reena Roy net worth fifteen crores. Parents में तलाक के बाद कैसे बनी सायरा अली से रीना रॉय? बहुत कम लोगों को पता होगा कि रीना रॉय का असली नाम सायरा अली है। वो तो माता पिता में तलाक के बाद वो रीना रॉय बन गईं। दरअसल रीना की मां हिंदू थी और पिता मुस्लिम। उनकी मां का नाम शारदा रॉय और पिता का नाम शाकिब अली है और दोनों के चार बच्चे हुए। जब उनका तलाक हुआ तो रीना की मां ने अपने चारों बच्चों का नाम और सरनेम बदल दिया। रीना को मां ने रूपा रॉय नाम दिया, लेकिन फिल्मों में आने के बाद उनका नाम रीना रॉय हो गया। इस तरह वो सायरा से रूपा और रूपा से रीना बनी। एक्टिंग से पहले क्लब में डांस किया करती थीं। रीना रॉय के घर की फाइनेंशियल कंडीशन इतनी खराब थी कि फिल्मी करियर की शुरुआत से पहले उन्हें एक क्लब में डांसर तक बनना पड़ा। यही क्लब में एक दिन वो डांस कर रही थी, तभी जाने माने फिल्मकार बी आर इशारा की नज़र उन पर पड़ी। उन्होंने रीना को फिल्मों का ऑफर दे दिया। रीना भी तुरंत मान गईं। बी आर इशारा उन्हें डैनी के साथ फिल्म नई दुनिया नए लोग से लॉन्च करना चाहते थे, लेकिन किसी वजह से ये फिल्म शुरू ही नहीं हो पाई। पैसों के लिए फिल्म में इंटीमेट सीन्स भी दिए और जरूरत गर्ल कहलाईं। बी आर इशारा अपनी फिल्म जरूरत में सेमी न्यूड सीन देने के लिए किसी हीरोइन की तलाश थी, जिसके लिए कोई हीरोइन तैयार नहीं थी, लेकिन वो समझ गए थे कि रीना रॉय को काम की सख्त जरूरत है, लिहाजा ये प्रपोजल उन्होंने रीना रॉय के सामने रखा और वो मान भी गईं। इस फिल्म में रीना ने कई इंटीमेट सीन दिए। इन्हीं दृश्यों की वजह से फिल्म चल भी गई, लेकिन इस फिल्म के चलते लोग इंडस्ट्री में उन्हें जरूरत गर्ल के नाम से पुकारने लगे।